राधे राधे सभी को। साथियों, Missing Number से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए आप लोगों के लिए। यहाँ पे हम टॉप 25 क्वेश्चन देखने वाले हैं जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए थे। तो सारे क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं, यहाँ से आपकी प्रैक्टिस काफ़ी बेहतर होने वाली है Missing Number में। तो आप वीडियो को पूरा अंत तक देख लेना और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें, हम जो भी अपडेट डालते हैं। और अगर आपको Daily News Paper चाहिए तो मैंने एक WhatsApp Channel बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना, जहां पे मैं Daily News Paper डाल देता हूं पीडीएफ में, the Hindu, Dainik Jagran, Economics Time, Indian Express. तो आपको सारे न्यूज़पेपर जो हैं एक ही जगह मिल जाएंगे। तो चैनल को ज्वाइन कर लेना और चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। साथियों, क्वेश्चन नंबर एक है Missing Number का और यहाँ पे आपको बताना है क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा नंबर आएगा, आपको फाइंड आउट करना है Missing Number. देखो कैसे करेंगे अगला क्वेश्चन। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे क्वेश्चन को करना कैसे है, कॉलम वाइज या रो वाइज। तो इस क्वेश्चन को करने वाले हम कॉलम वाइज, कुछ इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और अपना लॉजिक लगाएंगे। देखो यहाँ पे क्या लॉजिक लगने वाला है, यहाँ पे लॉजिक लगने वाला है स्क्वायर का। कैसे करेंगे देखो, पहला नंबर जो दे रखा है हमें पंद्रह, पंद्रह का करने वाले हम स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद क्या दे रखा है, नेक्स्ट नंबर में दे रखा है आठ, और आठ का भी हम करने वाले हैं स्क्वायर, ठीक है। तो पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस। स्क्वायर आपको रिटर्न रहने चाहिए, तो दो सौ पच्चीस होता है पंद्रह का स्क्वायर। वहीं पे आठ का स्क्वायर कितना होता है, चौंसठ होता है, ठीक है। अगर मैं दो सौ पच्चीस में से चौंसठ निकाल दूं, यानी कि इनको आपस में माइनस कर दूं, तो कितना बचेगा मेरे पास, एक सौ इकसठ। तो ये एक सौ इकसठ कैसे आ रहा है कि पहले नंबर का स्क्वायर, दूसरे नंबर का स्क्वायर, इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा स्क्वायर करने के बाद वो हमारा थर्ड नंबर बन जाएगा, ठीक है। सिंपल सा लॉजिक समझ आ गया होगा आपको। तो ये लॉजिक हम लगाने वाले हैं थर्ड वाले कॉलम में। तो थर्ड वाले कॉलम में हमें क्वेश्चन मार्क दे रखा है पहले वाले नंबर की जगह पे, तो हम यहाँ पे मान लेंगे एक्स का स्क्वायर माइनस दूसरे वाले नंबर का स्क्वायर, यह है बारह का स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स का स्क्वायर माइनस बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चवालीस इक्वल्स टू किसके बराबर आ रहा है, चार सौ बत्तीस के, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं जिससे कि चार सौ बत्तीस आ जाए, तो x का स्क्वायर तो हम यहीं छोड़ देंगे, एक सौ चवालीस को उधर ले जाएंगे, तो कितना हो जाएगा ये चार सौ बत्तीस प्लस एक सौ चवालीस, तो x का स्क्वायर इक्वल्स टू चार सौ बत्तीस और एक सौ चवालीस कितना होता है, ये होता है पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए पाँच सौ छिहत्तर किसका स्क्वायर होता है, तो पाँच सौ छिहत्तर होता है चौबीस का स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से हमारा राइट आंसर क्या निकल के आएगा, ऑप्शन सी वाला। तो आपको समझ आ गया होगा क्वेश्चन, बहुत ईजी है, बस यहाँ पे आपको स्क्वायर पता होने चाहिए और किस तरीके से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है ये पता होना चाहिए आपको, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर दो देख लो। ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा आगे पीछे हो गया है, जैसे कि ये वाले नंबर जो है पीछे आ गए हैं, ये नंबर अपनी जगह पे ही है, तो क्वेश्चन तीन नंबर्स का ही है, बस थोड़ा आगे पीछे हो गए हैं। देखो कैसे करेंगे वाला क्वेश्चन। सबसे पहले हम चेक करेंगे क्वेश्चन को करना कैसे है, रो वाइज या कॉलम वाइज। तो इस इस वाले क्वेश्चन को हम सॉल्व करने वाले हैं रो वाइज, ठीक है। देखो कैसे करेंगे। यहाँ पे जो हमें नंबर दे रखा है ग्यारह तेरह सत्रह, तो यहाँ पे लॉजिक क्या लग रहा है, ग्यारह के अंदर ये प्लस कर रहे हैं दो का, यहाँ से प्राप्त हो रहा है तेरह, यानी कि सेकंड नंबर प्राप्त हो रहा है। उसी प्रकार तेरह के अंदर ये क्या कर रहे हैं, इस दो को ऐड कर देंगे दो के अंदर, तो ये हो जाएगा चार, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा थर्ड नंबर सत्रह, ठीक है। तो ये लॉजिक लगाना है, पहले वाले नंबर के अंदर दो प्लस करोगे जिससे कि हमें दूसरा नंबर प्राप्त हो जाएगा, फिर दूसरे नंबर के अंदर आप चार प्लस कर दोगे जिससे कि हमें तीसरा नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं थर्ड वाली रो के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पहला नंबर दे रखा है एक सौ नवासी, तो एक सौ नवासी के अंदर हम क्या करेंगे, दो को प्लस कर देंगे, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा एक सौ इक्यानवे। एक सौ इक्यानवे में हम क्या करेंगे, चार प्लस कर देंगे, तो यहाँ से मिल जाएगा एक सौ पचानवे थर्ड नंबर, यानी कि ऑप्शन फोर्थ वाला इसका राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। बहुत ईजी है, बस आपको समझना है क्या लॉजिक लगने वाला है इसके अंदर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन देख लो। क्वेश्चन नंबर तीन क्वेश्चन नंबर एक की तरह ही है, जैसे हमने वहाँ पे किया था सेम यहाँ पे भी हमें वही करना है जो हमने क्वेश्चन नंबर एक में किया था। देखो क्या करना है, यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर हमें दे रखा है 600, यानी कि हमें 600 प्राप्त करना है किससे, 25 और 5 से। देखो कैसे प्राप्त कर सकते हैं, अगर मैं 25 का स्क्वायर कर दूं तो कितना होता है 25 का स्क्वायर, 25 का स्क्वायर होता है 625, और 5 का स्क्वायर कितना होता है, 5 का स्क्वायर कितना होता है, 25 होता है। तो अगर मैं 625 में से 25 को निकाल दूं तो मुझे कितना मिल जाएगा, 600 मिल जाएगा, यानी कि हमारा ऊपर वाला नंबर आ जाएगा। बस यही लॉजिक है, इसको आपको लगाना है किसमें, थर्ड वाले के अंदर, और अपना आंसर करना है। तो अगर आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे हमें क्वेश्चन मार्क दे रखा है, तो इसको मान लेंगे एक्स। एक्स में से हमें क्या करना है, सेकंड वाले नंबर को माइनस कर देना है, यानी कि नाइन स्क्वायर कर देना है। ये किसके बराबर आ रहा है, 880 के बराबर आ रहा है, तो यानी कि एक्स इधर ही बच जाएगा। नौ का मैं स्क्वायर कर दूंगा इक्यासी हो जाएगा, तो 880 प्लस हो जाएगा यहाँ पे जाके इक्यासी, तो एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू 880 और इक्यासी कितना होता है, 961 हो जाता है। और 961 किसका स्क्वायर होता है, तो ये होता है 31 का स्क्वायर, ठीक है। स्क्वायर आपको रटे होने चाहिए ताकि आप ऐसे क्वेश्चन बहुत जल्दी कर सकें। तो यहाँ पे जो राइट आंसर निकल के आएगा ऑप्शन फर्स्ट वाला निकल आएगा 31, इसका राइट आंसर आएगा, क्वेश्चन आगे जगह पे 31 आएगा, ठीक है। ईजी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार देख लो। देखो कैसे करेंगे अगला क्वेश्चन। सबसे पहले हम चेक करेंगे रो वाइज करना है कॉलम वाइज करना है। तो इस क्वेश्चन को करने वाले हैं हम कॉलम वाइज, कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो स्टार्टिंग के तीनों नंबर को हम करने वाले हैं ऐड, यानी कि ten plus five plus six, इनका सम कितना होता है, ट्वेंटी वन होता है। इस ट्वेंटी वन के अंदर अगर मैं टू का मल्टीप्लिकेशन कर दूँ तो मुझे फोर्थ नंबर प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। यानी कि स्टार्टिंग के तीनों नंबर को ऐड करना है, जो भी सम आएगा उसका मल्टीप्लाई करना दो से, जिससे कि हमें फोर्थ नंबर प्राप्त हो जाएगा। इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं थर्ड वाले कॉलम के अंदर और अपना आंसर करेंगे। तो स्टार्टिंग के तीनों नंबर को हमें ऐड करना है, यानी कि आठ पंद्रह और क्वेश्चन मार्क की जगह पे हम एक्स ले लेंगे और इस जो भी सम निकल के आएगा उसको मल्टीप्लाई करेंगे दो से और ये किसके बराबर निकल के आ जाएगा, बानवे के बराबर आ जाएगा। ठीक है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। आठ और पंद्रह होता है तेईस और ये है एक्स और ये है मल्टीप्लाई टू से और ये बानवे के बराबर है, यानी कि तो तेईस का मल्टीप्लाई होगा दो से तो ये इतना हो जाएगा छियालीस और ये हो जाएगा टू एक्स और ये हो जाएगा बानवे। ठीक है, तो छियालीस उधर चला जाएगा, बानवे से माइनस हो जाएगा, तो टू एक्स इक्वल्स टू बानवे माइनस छियालीस। तो यहाँ से हम कह सकते हैं टू एक्स इक्वल्स टू बानवे में से छियालीस निकल जाएगा तो कितना बचेगा, छियालीस ही बचेगा। और टू से छियालीस को हम डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास कितना निकल के आ जाएगा, तेईस। एक्स की वैल्यू तेईस आ गई, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ रहे हैं Missing Number से तो डेफिनेटली टाइम टेकिंग होने वाला है। देखो कैसे करेंगे अगला क्वेश्चन। यहाँ पे आपको नंबर गिवन है सिक्स फाइव नाइन्टी वन, तो हम ऐसा क्या करें सिक्स और फाइव के साथ जिससे कि हमें नाइन्टी वन प्राप्त हो जाए। देखो क्या कर सकते हैं, अगर मैं छः का मल्टीप्लाई कर दूँ पाँच से तो ये होता है तीस, इस तीस को मल्टीप्लाई करूँ तीन से तो ये होता है नब्बे, और नब्बे के अंदर एक प्लस कर दूँ तो ये होता है नाइन्टी वन। तो आप लॉजिक देख सकते हो, पहले तो स्टार्टिंग के दोनों नंबर को आपस में मल्टीप्लाई करना है, उसके बाद एक कॉमन नंबर लेना है तीन, जिसका मल्टीप्लाई करना है उनके सम से, और जो भी मल्टीप्लिकेशन निकल के आएगा उसके अंदर वन प्लस कर देना है। तो यानी कि इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं लास्ट वाले के अंदर और अपना आंसर करेंगे, यानी कि ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई फाइव कितना होता है, एक सौ दस होता है, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम तीन से तो ये कितना निकल के आ जाएगा तीन सौ तीस, और इसे वन प्लस कर देंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ इकतीस, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो बेसिक है, बस आपको वो लॉजिक समझना पड़ेगा कि किससे मैं ये 91 बना सकता हूँ। अगर आप वो चीज़ क्रैक कर लोगे तो डेफिनेटली बहुत ही जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा ये आपका। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात है, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन जो है सी एच एस एल में पूछा गया था दो हज़ार उन्नीस और बीस के अंदर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, देखो कैसे करेंगे। यहाँ पे हमें नंबर गिवन है इस तरीके से, और यहाँ पे आप देख सकते हो तेरह है, उन्नीस है और चार है। तो हम ऐसा क्या करें उन्नीस और तेरह के साथ जिससे कि हमें चार प्राप्त हो जाए। देखो क्या कर सकते हैं, अगर मैं तेरह और उन्नीस को आपस में प्लस कर दूँ तो कितना होता है, ये होता है बत्तीस, यहाँ से हमें मिल जाएगा बत्तीस। और ये क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कॉमन नंबर लेके आ रहे हैं डिवाइड करने के लिए आठ। इस बत्तीस को अगर मैं आठ से डिवाइड करता हूँ तो मुझे मिलेगा चार। तो आप लॉजिक देख सकते हो किस प्रकार से लॉजिक लगाया गया है। तो यही चीज़ आपको ट्राई करनी है किसके अंदर, लास्ट वाले के अंदर, यानी कि एक सौ अट्ठाईस प्लस बत्तीस 128 प्लस बत्तीस कितना होता है, ये होता है 160। और इस 160 को हमें डिवाइड करना है किससे, आठ से, तो यहाँ से हमें कितना मिल जाएगा, 20, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो आप लॉजिक देख सकते हो, आप भी कोई भी लॉजिक लगा सकते हो, बस आपको आंसर से मतलब होना चाहिए। तो इसका आंसर जो है 20 है, तो आप अपने लॉजिक से इसको हल कर सकते हैं। ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन ठीक लग रहे हैं और आपको ये क्वेश्चन हेल्प कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात देख लो। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है आपको रो वाइज, कुछ इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है और आपको 26 लेके आना है। इन तीनों नंबर के बीच में आपको ऐसा कुछ करना है जिससे कि ये 26 प्राप्त हो जाए। तो क्या लॉजिक लगा सकते हैं, देखो यहाँ पे क्या लॉजिक लग रहा है। स्टार्टिंग के पहले और दूसरे नंबर का ये कर रहे हैं मल्टीप्लाई, यानी कि पाँच और छः का कर रहे हैं मल्टीप्लाई, उसके बाद ये माइनस कर रहे हैं चार को, यानी कि थर्ड वाले नंबर को, और हमें क्या प्राप्त हो रहा है, फोर्थ नंबर प्राप्त हो रहा है। तो आपको लॉजिक समझ आया होगा। स्टार्टिंग के पहले और दूसरे नंबर को करना है मल्टीप्लाई, जो भी मल्टीप्लिकेशन प्राप्त होगा उस मल्टीप्लिकेशन को माइनस कर देना है थर्ड वाले नंबर से, जिससे कि हमें फोर्थ नंबर प्राप्त हो जाएगा। इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं थर्ड वाले रो के अंदर और अपना आंसर करेंगे, यानी कि चार और आठ कितना होता है, बत्तीस होता है। इस बत्तीस को माइनस करेंगे हम दस से, तो हमें कितना मिलेगा, बाईस। तो यानी कि ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, समझ आएगा, लॉजिक बहुत ईजी है, बस आपको ध्यान देना है क्वेश्चन को स्टार्ट कैसे करना है, रो वाइज या कॉलम वाइज। अगर आप ये चीज़ समझ जाओगे तो आपके लिए क्वेश्चन काफ़ी आसान हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, देखो कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे जो हमें नंबर गिवन है तेरह और एक सौ आठ, तेरह और एक सौ आठ के अंदर हमें ऐसा लॉजिक लगाना है जिससे कि हमें ग्यारह प्राप्त हो जाए, हम ग्यारह बना लें उसका। देखो कैसे करेंगे, तेरह और आठ को अगर मैं प्लस कर दूँ कितना होता है, ये होता है एक सौ इक्कीस, और हमें पता है ग्यारह का स्क्वायर किसके बराबर होता है, एक सौ इक्कीस के बराबर होता है। तो हम कह सकते हैं स्टार्टिंग के दो नंबर का जो सम आएगा वो हमारे थर्ड वाले नंबर के स्क्वायर के बराबर आएगा। इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं इस वाले के अंदर और अपना आंसर करेंगे। तो हमें यहाँ पे गिवन है क्वेश्चन मार्क, तो हम इसको मान लेंगे x plus एक सौ सत्तावन और ये इक्वल्स टू किसके बराबर आएगा, चौदह के स्क्वायर के बराबर आएगा, और चौदह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ छियानवे। तो अगर मैं x को इधर छोड़ूं और एक सौ सत्तावन को उधर ले जाऊं तो एक सौ छियानवे माइनस एक सौ सत्तानवे कर दूं तो x की वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, एक सौ छियानवे में से एक सौ सत्तानवे निकाल दूं तो कितना होता है, उनतालीस आता है। देख सकते हो आप, तो उनतालीस आएगा, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो आपको समझ आ आ गया होगा कैसे इस क्वेश्चन को अप्रोच करना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर नौ है, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे अगला क्वेश्चन। इस क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले हैं कॉलम वाइज, ठीक है ना, कॉलम वाइज सॉल्व करेंगे। और एक चीज़ और नोटिस करोगे, अगर हम यहाँ पे यहाँ पे मैं जो बीच का नंबर दे रखा है वो सबसे बड़ा दे रखा है, यानी कि आपको पहले नंबर और तीसरे नंबर का तो ऐसा करना है जिससे कि आपको बीच वाला नंबर प्राप्त हो जाए। देखो हम क्या कर सकते हैं, ये क्या कर रहे हैं यहाँ पे जो नौ है ना, नौ के अंदर ये कर रहे हैं वन प्लस, तो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। और जो थर्ड नंबर है तेरह, उसका मल्टीप्लाई कर रहे हैं किसके साथ, दस के साथ, जिससे कि हमें बीच वाला नंबर प्राप्त हो जा रहा है। ठीक है, आपको लॉजिक समझ आ गया होगा। पहले वाले नंबर के अंदर आपको वन प्लस करना है, जो भी सम आएगा उसका मल्टीप्लाई करना है थर्ड वाले नंबर के साथ, जिससे कि हमें बीच वाला नंबर प्राप्त हो जाएगा, दूसरा नंबर प्राप्त हो जाएगा। इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं इस वाले कॉलम में और अपना आंसर करने वाले हैं। तो यानी कि सेवन प्लस करेंगे वन, ये हो जाएगा एट। एट के अंदर हम थर्ड नंबर करेंगे जो हमें क्वेश्चन मार्क दे रखा है, यानी कि ये हो जाएगा x equals to one sixty eight के बराबर आएगा, यानी कि एट एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा वन सिक्सटी एट। एक्स इधर छूट जाएगा तो सिक्स वन सिक्सटी एट के अपॉन में आठ चला जाएगा, तो हम यहाँ से कह सकते हैं इक्कीस जो है एक्स की वैल्यू निकल के आ जाएगी और ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो बहुत बेसिक कैलकुलेशन है, ये कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए ताकि आप ऐसे क्वेश्चन को सही से कर सकें। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर दस है, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है Missing Number से, और ये सारे क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं, तो सारे क्वेश्चन आपको ध्यानपूर्वक लगाने हैं। पहले क्वेश्चन आपको खुद से ट्राई करना है, उसके बाद ही मेरा लॉजिक देखना है। ठीक है, तो आप पहले अपने लॉजिक लगा लेना, अगर आपसे ना हो उसके बाद ही मेरा लॉजिक देखना है ताकि आपकी प्रैक्टिस बेहतर हो सके। देखो इस क्वेश्चन कैसे करेंगे, यहाँ पे हमें नंबर दे रखा है पंद्रह पाँच छः, तो हमें पाँच और छः के अंदर कुछ ऐसे लॉजिक लगाने हैं जिससे कि हमें पंद्रह प्राप्त हो जाए। देखो क्या करेंगे, पाँच मल्टीप्लाई छः डिवाइडेड बाई टू करना है आपको। ठीक है, तो यहाँ से हमें कितना प्राप्त हो जाएगा, यहाँ से हमें पंद्रह प्राप्त हो जाएगा। तो आपको लॉजिक समझ आ गया होगा। तो इसी लॉजिक को हम लगाने वाले हैं थर्ड वाले के अंदर, छः मल्टीप्लाई सात डिवाइडेड बाई टू, यहाँ पे इसको हम काटेंगे तीन आ जाएगा, सत तीन सत्ते इक्कीस होता है, यानी कि ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो बस आपको सोचना है किस तरीके से हम वो लॉजिक लगाएं कि जिससे कि हमें वो एग्जैक्ट हम नंबर या आंसर निकालने की जो लॉजिक सब में सेट बैठे। ठीक है, तो उस तरीके से आपको यहाँ पे चीज़ों को लेके चलना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देख लो, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे यहाँ पे क्वेश्चन को। यहाँ पे हमें छब्बीस दे रखा है, चार और छः दे रखा है, तो हम क्या लॉजिक लगाने वाले हैं यहाँ पे, चार का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर कितना होता है, चार का स्क्वायर कितना होता है, चौबीस होता है, और छः का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस होता है। इनको आपने प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बावन। बावन को अगर मैं दो से डिवाइड कर दूं तो मुझे कितना प्राप्त हो जाएगा, छब्बीस प्राप्त हो जाएगा। तो यानी कि जो ऊपर वाला नंबर है वो कैसे आ रहा है, कि नीचे वाले दोनों नंबर का स्क्वायर करना है आपको, स्क्वायर करने के बाद उनको ऐड कर लेना है और दो से डिवाइड करना है, तब जाके आप ऊपर वाला नंबर प्राप्त कर लोगे। तो इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं थर्ड वाले के अंदर, यानी कि फाइव का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर, ठीक है। तो फाइव का स्क्वायर पच्चीस होता है, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, यहाँ से हमें कितना प्राप्त हो जाएगा चौंतीस। इस चौंतीस को हम दो से डिवाइड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा सत्रह। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। तो बस सोचना है किस तरीके से आप वो लॉजिक लगाएं जिससे कि आपको आंसर आ जाए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर बारह है, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे। यहाँ पे सबसे बड़ा नंबर हमें दे रखा है 120 और 120 को हमें प्राप्त करना है किससे, 25 और 5 से। तो हम क्या ऐसे लॉजिक लगाएं जिससे कि हमें 120 प्राप्त हो जाए। देखो क्या लॉजिक लगेगा। यहाँ पे जो नीचे नंबर दे रखे हैं 25 और 5, इनको करना है आपस में मल्टीप्लाई। अगर मैं इनको आपस में मल्टीप्लाई करूँ तो कितना प्राप्त होगा, 125 प्राप्त हो जाएगा। और जो छोटा नंबर है पाँच, उस पाँच को एक बारी में 125 में से निकाल दूँ तो कितना बचेगा मेरे पास, 120 बचेगा, यानी कि ऊपर नंबर हमें प्राप्त हो गया है। तो इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं थर्ड वाले के अंदर और अपना आंसर करेंगे, यानी कि तेरह का मल्टीप्लाई करेंगे हम क्वेश्चन मार्क के साथ। यहाँ पे हम एक्स ले लेंगे तो ये कितना हो जाएगा, तेरह एक्स हो जाएगा। और एक बार ही हम क्वेश्चन मार्क को माइनस कर देंगे, यानी कि एक्स को घटा देंगे, तो ये किसके बराबर आ जाएगा, एक सौ छप्पन के बराबर आ जाएगा। तो अगर मैं तेरह एक्स में से एक्स को निकाल दूँ तो कितना बचेगा, बारह एक्स बचेगा, इक्वल्स टू एक सौ छप्पन बचेगा। तो एक्स इधर छूट जाएगा, एक सौ छप्पन के नीचे बारह चला जाएगा, तो यहाँ से कितना आंसर निकल के आ जाएगा, बारह एकम बारह और बारह तिया छत्तीस, यानी कि तेरह निकल आ जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। तो ईजी है, बस आपको लॉजिक सोचना है किस तरीके से हम बड़ा नंबर प्राप्त कर सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तेरह देख लो, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को करने वाले हम कॉलम वाइज कुछ इस प्रकार से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और स्टार्टिंग के तीनों नंबर को हम कर लेंगे ऐड, यानी कि eleven plus five plus three कितना होता है, eleven plus five plus three होता है उन्नीस, यानी कि नाइनटीन। और नाइनटीन का स्क्वायर कितना होता है, अगर आपको स्क्वायर याद होंगे तो डेफिनेटली आप बहुत जल्दी आंसर कर पाएंगे। तो नाइनटीन का स्क्वायर होता है तीन सौ इकसठ, जो कि हमारा फोर्थ नंबर है। तो आपको लॉजिक समझ आ गया होगा। स्टार्टिंग के तीनों नंबर को ऐड करना है, जो भी सम आएगा उसका स्क्वायर कर देना है, वो फोर्थ नंबर के बराबर हो जाएगा। यानी कि हम लगाने वाले हैं लॉजिक इसके अंदर एंड वाले में। यहाँ पे हमें नंबर गिवन है आठ प्लस पंद्रह प्लस एक्स, इसका जो सम आएगा उसका स्क्वायर करेंगे तो किसके बराबर आ जाएगा, बारह सौ पच्चीस के बराबर आ जाएगा। और बारह सौ पच्चीस किसका स्क्वायर होता है, पैंतीस का स्क्वायर होता है, ठीक है, पैंतीस का स्क्वायर होता है। अगर इसको सम कर लें, आठ और पंद्रह होता है तेईस प्लस एक्स, ये हो जाएगा स्क्वायर इक्वल्स टू पैंतीस का स्क्वायर, ठीक है। स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा तो ये बचेगा तेईस प्लस एक्स इक्वल्स टू पैंतीस, तेईस उधर चला जाएगा, एक्स इधर छूट जाएगा, तो पैंतीस में से तेईस निकल जाएगा तो बचेगा बारह, तो यानी कि एक्स की वैल्यू बारह आ गई, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, देखो कैसे करेंगे। यहाँ पे हमें ब्रैकेट में नंबर दे रखे हैं और आपको सॉल्व करना है। देखो कैसे करना है क्वेश्चन। यहाँ पे पहले नंबर और तीसरे नंबर का करना है मल्टीप्लाई। पहले नंबर और तीसरे नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें बीच वाला नंबर प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, पहला नंबर और तीसरे नंबर को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें बीच वाला नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो ये लॉजिक हम लगाने वाले थर्ड वाले के अंदर। तो बारह का मल्टीप्लाई करेंगे क्वेश्चन मार्क की जगह, यानी कि एक्स आ जाएगा इक्वल्स टू छियानवे आ जाएगा। बारह को डिवाइड कर दूंगा छियानवे से तो मुझे कितना मिल जाएगा, एक्स की वैल्यू आठ आ जाएगी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, इजी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन पंद्रह देख लो, पहले आप खुद ट्राई कर लेना, उसके बाद ही मेरा आंसर देखना है। देखो इस क्वेश्चन कैसे करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे हम कॉलम वाइज। ठीक है, देखो करना क्या है, क्या लॉजिक लगेगा यहाँ पे। स्टार्टिंग के दो नंबर को हम करना है ऐड, यानी कि सोलह और चार को करना है ऐड। सोलह और चार को हम ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा बीस। इस बीस को आपको डिवाइड करना है दो के साथ। इस बीस को क्या करना है, डिवाइड करना है दो से, तो हमें मिल जाएगा हमारा थर्ड नंबर। ठीक है, टेन प्राप्त हो जाएगा। तो क्या करना है, स्टार्टिंग के दो नंबर को ऐड करना है, जो भी सम आएगा उस सम को डिवाइड कर देना है दो से, तो हमें थर्ड नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं थर्ड वाले कॉलम में, यानी कि अट्ठारह प्लस एक्स, क्योंकि क्वेश्चन मार्क है तो एक्स हो जाएगा। तो ये जो भी आएगा, यानी कि जो भी निकल के आएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, वो होगा चालीस के बराबर होगा। पर हमें पता है इसको हम क्या कर रहे थे, डिवाइड कर रहे थे दो से, तो हम क्या बोल सकते हैं अट्ठारह प्लस एक्स, और ये दो है कहाँ चला जाएगा, चालीस के पास चला जाएगा, यानी कि ये अस्सी हो जाएगा। अब क्या होगा, एक्स इधर छूट जाएगा, अट्ठारह उधर चला जाएगा, तो यानी कि अस्सी में से मैं अट्ठारह को निकाल दूँ तो मेरे पास कितना बचेगा, तो मेरे पास बचेगा बासठ। ठीक है ना, बासठ ही बचेगा, तो एक्स की वैल्यू बासठ आ जाएगी। तो यानी कि ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो आप देख सकते हो किस तरीके से आपकी बेसिक कैलकुलेशन भी अच्छी होनी चाहिए ताकि आप Missing Number क्वेश्चन ठीक तरीके से कर सकें। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर सोलह है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे, इस क्वेश्चन को करने वाले हम रो वाइज, और रो वाइज में आपको क्या ध्यान रखना है कि आपको हंड्रेड बनाना है इन दो नंबर से। कैसे बना सकते हैं, अगर मैं छः प्लस चार कर दूँ, ये होता है दस, दस का स्क्वायर कितना होता है, हंड्रेड होता है। तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, तो आपको ये लॉजिक लगाना है थर्ड वाली रो के अंदर। देखो यहाँ पे हमें क्या गिवन है, नाइन गिवन है और क्वेश्चन मार्क है, तो हमें पता है नाइन प्लस एक्स कर लेंगे और इसका स्क्वायर करेंगे तो ये किसके बराबर आ रहा है, वन सिक्सटी नाइन के बराबर आ रहा है। और हमें पता है वन सिक्सटी नाइन किसका स्क्वायर होता है, थर्टीन का स्क्वायर होता है। तो हम क्या कर सकते हैं जिससे कि हमें थर्टीन मिल जाए, तो नाइन प्लस अगर मैं फोर कर दूं तो ये होता है थर्टीन, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत ईजी है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है, बस आपको ध्यान देना है जो बेसिक कैलकुलेशन है वो कैसे होगी इसकी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है और ये क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करना है, एक तरीके से होमवर्क है। देखते हैं कितने बच्चे ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर अठारह है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, देखो कैसे करेंगे। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 169, 121, 169 किसका स्क्वायर होता है, तेरह का स्क्वायर होता है। 121 किसका स्क्वायर होता है, ग्यारह का स्क्वायर होता है। और ये कैसे बन सकते हैं, अगर मैं सात और छः को प्लस कर दूँ तेरह होता है, यानी कि ये इसके स्क्वायर के बराबर आ जाएगा। तो आपको समझ आ चुका होगा कि दो नंबर को ऐड करना है, वो तीसरे नंबर के स्क्वायर के बराबर आ जाएगा। तो ये लॉजिक हम लगाने वाले हैं नौ और सात के साथ, यानी कि नौ प्लस सात कर दूँ तो कितना होता है, ये होता है सोलह, और सोलह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ छप्पन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो बहुत ईजी है, बस आपको स्क्वायर रट के रखने हैं, एक से लेके तीस तक के स्क्वायर रट लेना और एक से नौ तक के क्यूब रट लेना, ताकि आप ऐसे क्वेश्चनों को चुटकियों में कर सकें। दस से बारह सेकंड के अंदर Missing Number क्वेश्चन अगर आप सॉल्व कर ले रहे हैं तो आपकी रीजनिंग काफ़ी अच्छी है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लो, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, देखो कैसे करेंगे। यहाँ पे हमें चार नंबर दे रखे हैं, तीन नंबर तो हमें ट्रायंगल के कोने पे दे रखे हैं और एक नंबर बीच में दे रखा है। तो हमें बीच वाला नंबर प्राप्त करना है। और कैसे प्राप्त कर सकते हैं, अगर हम नीचे के दोनों नंबर को ऐड कर लें, यानी कि आठ प्लस टू कर दें तो कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। और इस दस को अगर मैं पाँच से माइनस कर दूँ तो मुझे बीच वाला नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो आपको लॉजिक समझ आ गया होगा। ये लॉजिक हमें थर्ड वाले में लगाना है, यानी कि सेवन प्लस एट कितना होता है, फिफ्टीन होता है। इसको अगर मैं एक से माइनस कर दूँ फिफ्टीन को तो कितना हो जाएगा, फोर्टीन, यानी कि ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर बन जाएगा। तो बहुत ईजी है, विद इन आ टेन सेकेंड बारह सेकेंड के अंदर आपको ऐसे क्वेश्चन आप सॉल्व करते कर सकते हैं। बस एक नज़रिए में आपको पकड़ में आ जाना चाहिए कि इसमें क्या कर सकते हैं हम। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर बीस है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, देखो कैसे करेंगे वाला क्वेश्चन। यहाँ पे हमें बीच में जो नंबर दे रखा है एक सौ इकतीस, एक सौ इकतीस बनाना है हमें पाँच और छः से। तो हम ऐसे क्या लॉजिक लगाएं जिससे कि हमें एक सौ इकतीस बन जाए। तो देखो कैसे करेंगे ये वाला क्वेश्चन। यहाँ पे आपको करना है क्यूब। अगर मैं पाँच का क्यूब करूँ तो कितना होता है, एक सौ पच्चीस होता है। और इसके अंदर नीचे वाला नंबर यानी कि छः को मैं ऐड कर दूँ तो कितना हो जाएगा, एक सौ इकतीस हो जाएगा। तो यानी कि हमारा बीच वाला नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो इस लॉजिक को हम लगा सकते हैं थर्ड वाले के अंदर, यानी कि नौ का करेंगे हम क्यूब, और नौ का क्यूब कितना होता है, सात सौ उनतीस होता है। और इस सात सौ उनतीस में हम नीचे वाला नंबर ऐड कर देंगे, यानी कि आठ को ऐड कर देंगे तो ये कितना हो जाएगा, सात सौ सैंतीस हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो आपको क्यूब पता होने चाहिए, एक से नौ तक के क्यूब तो पढ़ लेना ताकि आप ऐसे क्वेश्चनों को चुटकियों में कर सकें। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है और Missing Number में कुछ इस प्रकार से भी क्वेश्चन बन सकते हैं अल्फ़ाबेट के थ्रू भी। तो इस क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, देखो यहाँ पे हमें अल्फ़ाबेट दे रखे हैं, तो यहाँ पे देखो क्या लॉजिक लग रहा है। लॉजिक क्या है कि ए का जो रिलेशन है वो आर के साथ है, जी का रिलेशन एल के साथ है, तो ऐसे ही आपको आई का रिलेशन क्वेश्चन मार्क के साथ बनाना है। देखो रिलेशन क्या है, ए प्लस अगर मैं आर करूँ, ए कितने पे आता है, वन पे आता है, आर कितने पे आता है, अठारह पे आता है। अगर इनको मैं ऐड कर दूँ तो किसके बराबर आएगा, ये उन्नीस के बराबर आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो लॉजिक लग रहा है वो क्या लग रहा है कि आपको जो सम बनना चाहिए वो किसके बराबर बनना चाहिए, उन्नीस के बराबर बनना चाहिए अगर हम उनके अपोजिट लेटर को ऐड कर दें। तो अगर मैं जी का नंबर निकालूं, जी कितने पे आता है, सेवन पे आता है, एल कितने पे आता है, बारह पे आता है, तो इसका भी सम आ रहा है वो नाइनटीन ही आ रहा है। ठीक है, तो ये लॉजिक हमें लगाना है आई वाले में। आई कितने पे आता है, नौ पे आता है। ठीक है, इसके अंदर मैं क्या ऐड करूँ जिससे कि इसका सम नाइनटीन हो जाए, तो इसके अंदर अगर मैं दस डाल दूँ तो ये हो जाएगा नाइनटीन, और दस पे कौन सा लेटर आता है, दस पे आता है जे आता है, यानी कि ऑप्शन सी इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो Missing Number के अंदर अल्फ़ाबेट के थ्रू भी क्वेश्चन बना देते हैं, तो आपको पता होना चाहिए उनको कैसे सॉल्व करना है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर बाईस है और क्वेश्चन नंबर बाईस भी आप लोगों के लिए होमवर्क है, तो आपको क्वेश्चन ट्राई करना है, सॉल्व करना है, और जो भी सॉल्व कर पाता है तो इसका आंसर कमेंट में बताना है आप लोगों को। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन नंबर तेईस देख लो, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले रो वाइज। देखो रो वाइज क्या करना है आपको, जो नाइन दे रखा है ना, ये नाइन से ट्वेल्व कैसे प्राप्त कर रहे हैं। अगर मैं नाइन के अंदर थ्री का ऐड कर दूँ तो यहाँ से हमें ट्वेल्व प्राप्त हो जाएगा। इस ट्वेल्व से हमें अड़तालीस प्राप्त करना है, वो कैसे कर सकते हैं, अगर मैं बारह को मल्टीप्लाई कर दूँ चार से तो मुझे अड़तालीस प्राप्त हो जाएगा। तो क्या लॉजिक समझ आया आपको कि पहले वाले नंबर के अंदर आपको तीन का ऐड करना है, उससे हमें सेकंड नंबर प्राप्त हो जाएगा। उस सेकंड नंबर के अंदर हमें चार का मल्टीप्लाई करना है जिससे कि हमें थर्ड नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो ये लॉजिक हम लगाने वाले हैं किसके अंदर, थर्ड वाली रो के अंदर, यानी कि तैंतीस के अंदर मैं करूँगा तीन को प्लस, तो किसके बराबर आ जाएगा, वो हमारे सेकंड वाले नंबर के बराबर आ जाएगा छत्तीस के। इस छत्तीस को मैं करूँगा चार से मल्टीप्लाई। अगर मैं चार छत्तीस को चार से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे कितना प्राप्त हो जाएगा, एक सौ चवालीस प्राप्त हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो आपको लॉजिक समझ आया होगा, आप खुद से भी चेक कर सकते हैं लगा के इस क्वेश्चन को। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट चौबीस है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है।
क्वेश्चन नंबर चौबीस।
तो मैं आपको एक चीज़ बार बार बोल रहा हूँ कि आपको स्क्वायर और क्यूब रटे होने चाहिए, एक से तीस तक के स्क्वायर रटे होने चाहिए और एक से नौ तक के क्यूब रटे होने चाहिए, ताकि आप ऐसे क्वेश्चनों को बहुत ही जल्द कर सकें। देखो यहाँ पे क्या लॉजिक लग रहा है, यहाँ पे हमें नंबर गिवन है बारह आठ और अस्सी, तो हमें अस्सी बनाना है बारह आठ से। देखो कैसे बना सकते हैं, अगर मैं बारह का स्क्वायर करूँ तो ये होता है एक सौ चवालीस, वहीं पे मैं आठ का स्क्वायर करूँ तो ये होता है चौंसठ। अगर इन दोनों को मैं आपस में माइनस कर दूँ तो ये किसके बराबर आ जाएगा, हमारे नीचे वाले नंबर के बराबर आ जाएगा, थर्ड नंबर के बराबर आ जाएगा। तो आपको लॉजिक समझ आ गया होगा। ऊपर के दोनों नंबर का स्क्वायर करना है, उनको आपस में माइनस कर देंगे तो हमें थर्ड नंबर प्राप्त हो जाएगा। तो इस लॉजिक को हम लगाने वाले हैं थर्ड वाले के अंदर, यानी कि 25 का स्क्वायर कितना होता है, 625 होता है। स्क्वायर आपको मैं बार बार बोल रहा हूँ रिटर्न होने चाहिए ताकि आप ऐसे क्वेश्चन को बहुत जल्दी सॉल्व कर सकें। तो 25 का स्क्वायर होता है 625, वहीं पे 20 का स्क्वायर होता है 400, तो 625 में 400 निकाल दूंगा 225 बचेगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो इजी क्वेश्चन है, बस आपको स्क्वायर पता होने चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। क्वेश्चन 25 देख लो, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखो कैसे करेंगे, यहाँ पे हमें 24 बनाना है इन तीन नंबर से। देखो कैसे बना सकते हैं, अगर मैं 18 को 14 के साथ ऐड कर दूँ तो कितना होता है, ये होता है 32। इस 32 को ऊपर वाले नंबर से माइनस कर दूं तो मुझे मिल जाएगा बीच वाला नंबर 24। तो बहुत ईजी है, समझ आ गया होगा आपको। तो इसी लॉजिक को हम लगाएंगे थर्ड वाले के अंदर, यानी कि 12 को मैं प्लस कर लेता हूँ 10 के साथ, होता है 22। इस 22 को मैं 4 से माइनस कर देता हूँ तो मुझे मिल जाएगा 18। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। और ये क्वेश्चन आप देख सकते हो C H S L exam पूछा गया था 2020 में। ठीक है, तो सारे क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर ही हैं, जितने भी क्वेश्चन हमने लिए हैं सारे किसी न किसी एग्जाम पूछे गए हैं SSC के। तो यहाँ से Missing Number की प्रैक्टिस आपकी बेहतर हो जाएगी अगर आप इन वीडियो को ठीक से देख लेते हैं। मैंने इसी के ऊपर तीन वीडियो पहले ही बना चुका हूँ ताकि आपकी प्रैक्टिस बेहतर हो सके। उन तीनों वीडियो का लिंक मैंने आई बटन पर दे दिया है, तो क्लिक करके वो भी देख लेना। ठीक है, इसी प्रकार की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुंचते रहें। और अगर आपको Daily News Paper चाहिए तो मैंने एक WhatsApp Channel बना रखा है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना, जहाँ पे मैं Daily News Paper डाल देता हूँ पीडीएफ में। ठीक है, तो सारे पेपर आपको एक ही जगह पे मिल जाएंगे ईजिली। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।